सन उन्नीस सौ सैंतालीस बंटवारा दो मुल्कों का। कहते हैं कि हर बंटवारा अपने पीछे कुछ विवादों को छोड़ आता है। ऐसे ही कुछ विवाद भारत पाक बंटवारे के पीछे भी छूट गए।
sunny Deol का ये मशहूर dialogue किस फिल्म से है? इस मशहूर dialogue के बारे में आप क्या जानते हैं? किसके हाथ सोने को भी पिघला सकते हैं? कौन सा ऐसा dialogue है जिससे सनी ने देशभक्ति का एहसास दिला दिया था? दोस्तों, sunny deol ऐसे एक्टर्स में से हैं जो ना केवल अपनी एक्टिंग बल्कि अपनी डायलॉग डिलीवरी के लिए भी काफ़ी मशहूर है। उनके डायलॉग्स तो उनसे भी ज़्यादा मशहूर है। sunny deol के हर एक मूवी में कोई ना कोई ऐसा डायलॉग तो होता ही है जो लोग सालों तक याद रखते हैं। वैसे ही दो हज़ार एक में एक फिल्म आई थी gadar, जिसका एक एक लाइन और एक एक सीन लोगों के दिलों में आज भी जिंदा है और वो हैंडपंप उखाड़ने वाला सीन तो शायद ही कोई भूला हो। जिसने भी ये मूवी नहीं देखी है फिर भी उसे इस डायलॉग्स के बारे में कहीं ना कहीं से तो पता ही होगा। लेकिन अगर आपने भी ये फिल्म नहीं देखी है और आपको इसकी स्टोरी जाननी है तो आप हमारे चैनल पे एक वीडियो है, उसे आप ज़रूर देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैं स्वागत करती हूँ आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल बॉलीग्रैड स्टूडियोज़ में, जहाँ आज हम बात कर रहे हैं sunny deol के कुछ फेमस डायलॉग्स के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। अशरफ अली, आपका पाकिस्तान जिंदाबाद है, इससे हमें कोई एतराज़ नहीं, लेकिन हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। फिल्म का ये dialogue आज भी लोग देशभक्ति दिखाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जब ये dialogue सनी ने थिएटर में कहा था तब लोग तालियां और सीटियां बजा के पागल हो गए थे। तारीख पे तारीख पे तारीख, लेकिन इंसाफ नहीं मिल पाया my Lord. इंसाफ के नाम पे मिली है तो सिर्फ एक तारीख। ये dialogue है फिल्म तिरानवे से दामिनी का, जिसको डायरेक्ट किया था राजकुमार संतोषी ने। ये फिल्म एक क्राइम ड्रामा फिल्म है जिसमें sunny deol एक वकील के रोल में नजर आते हैं। इस dialogue में इमोशन है, गुस्सा है और सिस्टम के सामने आम इंसान की मजबूरी साफ दिखती है। जब ये ढाई किलो का हाथ किसी पे पड़ता है ना, तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है। दामिनी का ये dialogue आज भी लोग अपनी शक्ति दिखाने के लिए बोलते हैं। सनी ने इस फिल्म में ये dialogue ऐसे डिलीवर किया था कि इसने मजबूर कर दिया था दर्शकों को कि वो विलन से नफरत करने लगे।
ये मजदूर का हाथ है तात्या, लोहा पिघलाकर उसका आकार बदल देता है। छियानवे की ये फिल्म घातक में sunny deol ने तात्या को मजदूरों की ताकत का अंदाज़ा दिला दिया था। डराकर लोगों को वो जीतता है जिसके हड्डियों में पानी भरा हो। मर्द बनने का इतना ही शौक है तो कुत्तों के पीछे छिपना छोड़ दे। sunny deol को बेशक ही अपनी विलन के आदमियों को कुत्ता बुलाना का बहुत शौक है, इसीलिए राइटर्स भी उनके लिए इसी तरीके के स्क्रिप्ट्स लिखते हैं। इसीलिए तो पहले भी घायल में उन्होंने बलवंत राय के कुत्ते जैसे डायलॉग का यूज़ किया था और इस फिल्म में भी उन्होंने कुत्ता बुलाया है। ये मुल्क है, कोई खेत का टुकड़ा नहीं जो आप यूं ही बांट दें। ये लाइन है gadar से। ये लाइन अपने में ही बेहद ख़ास है। मर कर किसी ने लड़ाई नहीं जीती, लड़ाई जीती जाती है दुश्मनों को ख़त्म करके। ये डायलॉग है फेमस फिल्म बॉर्डर से, जिसमें sunny deol ने एक मेजर का रोल प्ले किया था और हम सबको देशभक्ति का अंदाज़ा बखूबी दिला दिया था। No if no but only Jatt. ये फिल्म है दो हज़ार पाँच की जो बोले सो निहाल। ये डायलॉग इस फिल्म के अलावा sunny deol ने यमला पगला दीवाना और यमला पगला दीवाना टू में भी यूज़ किया है। लेकिन फ़िलहाल हम आपको ये बता दें कि sunny deol की ब्लॉकबस्टर फिल्म gadar का रीमेक बन रहा है, जिसमें उनके बड़े बेटे और Sara Ali Khan नज़र आने वाले हैं और इस फिल्म में sunny deol भी खास रोल में नज़र आएंगे। ये फिल्म बेस्ड है कश्मीरी पंडितों के ऊपर। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड है ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त।